बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, मैं आचार्य विनोद भारद्वाज आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज के दिन का खास उपाय जो आपके घर में सुख शांति के साथ साथ हर मनोकामनाओं को पूर्ण कराएगा, क्योंकि चित्त लगी अमावस्या, हरियाली अमावस्या में शास्त्रों के अनुसार एक दीप दान का पूजन आपके घर के समस्त बिगड़े कार्यों को बना सकता है, आपके जीवन के, आपके पारिवारिक जीवन के समस्त कार्यों को सिद्ध कर सकता है। इस कार्यक्रम के पहले मैं एक खास जानकारी लेके आता हूं, खास आपके लिए। यदि आप किसी भी प्रकार की समस्या से ग्रसित हैं तो एक बार ज्योतिषीय उपाय जरूर लीजिएगा। निश्चित रूप से ज्योतिषीय उपाय आपके जीवन में अप्रत्यक्ष रूप से आपकी बाधाओं को दूर करके आपकी मनोकामनाओं को सिद्ध कराता है। तो इसके लिए इधर-उधर दौड़ने भागने की जरूरत नहीं है। अपना फोन लीजिए और टाइप करिए W W W dot Astro Tak dot com. Vinod Bhardwaj profile को सेलेक्ट करिए और अपने क्वेश्चन को लिख भेजिए। अब बात करते हैं हरियाली अमावस्या की। देखिए, अमावस्या तो सभी लोग जानते हैं कि पितरों के लिए होती है, क्योंकि हमारे शास्त्रों में पहले से ही दो यज्ञों का उल्लेख आया है। एक पूर्णिमा जो देवताओं को समर्पित होती है, हमारे घर के जो देवता होते हैं उनको समर्पित होती है। लेकिन अमावस्या पितृकरी होती है। ऐसा कहा जाता है जिस घर के पितृ देवता खुश हैं, निश्चित रूप से उस घर का विकास होता चला जाता है। जिस घर के पितृ देवता खुश हैं उस घर के बालक अच्छे होते हैं, योग्य होते हैं, उनमें हर गुण अपने आप आता चला जाता है। इसीलिए हम श्रद्धा पूर्वक अमावस्या को पितृ श्राद्ध करते हैं, पितृ पिंडदान करते हैं, ताकि हमारे घर के पिता पितामह प्रपितामह हमारे घर में पितृदेव के रूप में वास करें। ऐसा शास्त्रों में कहा गया है कि श्रावण मास की अमावस्या को अमावस्या को हरियाली अमावस्या कहा गया है। इस दिन पितरों के निमित्तिक एक दीप दान किया जाता है।
इस दीप दान को आप भी करके अपने पितरों को मना सकते हैं। यदि आपके घर में पितरों के दोष के कारण तमाम प्रकार की दिक्कतें आ रही हैं, आपके कार्यों में तमाम प्रकार की दिक्कतें आ रही हैं, देखिए जब पितृ दोष होता है तो सबसे ज्यादा दोष मानसिक हो जाता है, व्यक्ति अस्त व्यस्त हो जाता है, किम कर्तव्य विमूढ़ हो जाता है, चाह करके भी अपने कार्यों को सही दिशा पे नहीं ले जा सकता है। तो पितरों के दोष को, पितरों की नाराजगी को ठीक करने का सबसे बढ़िया मास होता है श्रावण मास की अमावस्या, जिसे हरियाली अमावस्या कहा गया है। इस दिन दीप दान का विशेष महत्व कहा गया है। तो अब हम आपको जानकारी देते हैं कि दीपदान को कैसे करें, कैसे पूजन करें। देखिए, इस बार 8 अगस्त दिन रविवार को हरियाली अमावस्या पड़ रही है। वैसे हरियाली अमावस्या के दिन पीपल का बहुत बड़ा महत्व है, लेकिन शास्त्रों के अनुसार रविवार के दिन पीपल की पूजा नहीं की जाती है। इसलिए आप चार मुख का दीपक लेकर के भगवान शिव के सामने आए। उसमें सामान क्या-क्या होगा? आप काले रंग का तिल ले लें, आप 100 ग्राम भी ले सकते हैं, 50 ग्राम भी ले सकते हैं। ध्यान रहे काले रंग का तिल नीचे रख करके उसके ऊपर दीपक रखना है। दीपक आपका चार मुख का होना चाहिए और सरसों का तेल पूरे दीपक में भरा होना चाहिए। आप, आप जो है रुई की का जो है चार मुख का दीपक बना लें और दक्षिण की ओर मुख करके शिवलिंग के सामने खड़े होकर के अपने पितरों को याद करते हुए आप दीपक को प्रज्वलित कर लें। ओम पितृदेवाय नमः या पितृदेवो भवः, ऐसा मंत्र बोल करके हाथ जोड़ के अपने पितरों को नमन करें और निवेदन करें, हे पितृदेवता, आप जो है प्रत्यक्ष देवता हैं हमारे स्कूल के, आप अपना आशीर्वाद हमारे बाल बच्चों पे, हमारे ऊपर, हमारे पूरे परिवार के ऊपर बनाए रखिए निश्चित रूप से, क्योंकि हरियाली अमावस्या के दिन यह पितरों के लिए विशेष दीपदान आपके घर में खुशियां लाएगा। शास्त्रों में कहा गया है, जिस घर के पितृ अच्छे हों, पितृ खुश हों, उस घर में खुशहाली आती है। उस घर के विघ्न बाधाएं घर में प्रवेश ही नहीं करती हैं।
तो निश्चित रूप से यदि कार्यक्रम आपको अच्छा लगा है तो अपने पितरों को याद करते हुए ओम पितृदेवाय नमः लिख करके वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि पितृ यदि आपके घर के अच्छे हैं तो निश्चित रूप से आपके घर में खुशियां आएंगी। तो दूसरे के पास तक यह वीडियो जाए, आपके स्नेहियों के पास वीडियो जाएगा, तो निश्चित रूप से पितृ का दीपदान हरियाली अमावस्या में वह अगर करेंगे तो पुण्य आपको भी प्राप्त होगा। इसलिए इस कार्यक्रम को शेयर जरूर करिएगा। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।